cbse world में आपका स्वागत है। आज ये हमारी फिफ्थ क्लास है। इसमें हम पढ़ेंगे land use pattern in India, यानी भारत के अंदर लैंड का यूज़ किस तरह से किया जाता है। The use of land is determined both by physical factors such as topography, climate, soil type. India के अंदर जो लैंड का इस्तेमाल होता है वो बहुत सारी चीज़ों को देखकर होता है, बहुत सारे फैक्टर्स पे डिपेंड करता है, जिसमें से एक तो फिजिकल फैक्टर्स हो गए। फिजिकल फैक्टर में आपके टोपोग्राफी हो गया कि उस ज़मीन का शेप कैसा है, माउंटेन एरिया है या रिवर है या प्लेटू रीजन है या वैली है, किस तरह से है, उसको देखकर उस लैंड का यूज़ किया जाता है। फॉर एग्जांपल अगर आपको खेती करनी है तो आप देखोगे कि अगर प्लेन एरिया हो वहाँ आप खेती करोगे, माउंटेन पे जाकर कोई खेती नहीं करना चाहता। दूसरी चीज़ इसमें आती है क्लाइमेट, कि वहाँ का मौसम कैसा है। अब अलग-अलग तरीके के जो क्रॉप होते हैं, यानी अलग-अलग तरीके की जो फसलें होती हैं, उनको अलग-अलग तरीके का टेम्परेचर चाहिए होता है, वैसा एटमॉस्फेयर चाहिए होता है, तो वो ग्रो करते हैं। तो आप क्लाइमेट को देखते हो, क्लाइमेट के फैक्टर को बहुत ध्यान में रख के ये सोचते हो कि यहाँ पर कौन सी फसल को हमको उगाना है और वहाँ की सॉइल कैसी है। ठीक है, हर तरीके की फसल जो है हर तरीके की सॉइल में नहीं उगती। और दूसरा फैक्टर क्या है, human factor, such as population density, technological capability and cultural and traditions. तो ह्यूमन फैक्टर जो इंसानों से जुड़ा हुआ है, अब टोपोग्राफी हो गया, क्लाइमेट हो गया, सॉइल टाइप हो गया, इसमें इंसान का कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन अब ये जो ह्यूमन फैक्टर है, जैसे कि पॉपुलेशन डेंसिटी, ये क्या होता है कि किसी एक पार्टिकुलर एरिया के अंदर कितने लोग रहते हैं। अगर ज़्यादा लोग रहेंगे तो हम कहेंगे वहाँ की पॉपुलेशन डेंसिटी ज़्यादा है, यानी वो घनी आबादी वाला एरिया है। अब ये कैसे डिपेंड करता है, फॉर एग्जांपल अगर ज़्यादा लोग रहेंगे तो ज़्यादा घर बनेंगे, ज़्यादा फैक्ट्री बनेगी, ज़्यादा हॉस्पिटल, स्कूल्स बनेंगे, तो पॉपुलेशन डेंसिटी अफेक्ट करती है। दूसरी बात, आपकी जो टेक्नोलॉजिकल कैपेबिलिटी है, आपके पास कौन सी टेक्नोलॉजी है, जैसे आपके पास अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजी होगी, लेटेस्ट टेक्नोलॉजी होगी, तो उससे रिलेटेड आप इंडस्ट्री लगाओगे और बहुत तरीके के आप काम करोगे। और कल्चर और ट्रेडिशन यानी हमारी संस्कृति से जुड़ी हुई चीज़ है। फॉर एग्जांपल दशहरे के लिए, यानी दशहरा जब मनाया जाता है तो उसके लिए एक एरिया फिक्स होता है वहाँ पर, ठीक है, वो फेस्टिवल सेलिब्रेट करते हैं। तो अब अगर कोई कहे कि वो ज़मीन खाली पड़ी हुई है, वहाँ पर कुछ बना दिया जाए, तो ये चीज़ सही नहीं होगा, क्योंकि वहाँ पर एक फेस्टिवल हम सेलिब्रेट करते हैं। इसी तरह से ईदगाह होती है जहाँ ईद की नमाज़ होती है, आप देखेंगे वहाँ ज़्यादातर सारा साल वो खाली होता है, वहाँ कुछ नहीं होता काम। तो अब कोई कहे कि इतने टाइम तक ये खाली पड़ा है, कुछ बना दिया जाए, तो वो किसी कल्चरल या ट्रेडिशन जो हमारी परंपरा, हमारे जो धर्म से जुड़ी हुई चीज़ें हैं, उससे चली आ रही है, हम उसको किसी और पर्पज़ के लिए यूज़ नहीं कर सकते, वो खास फेस्टिवल के लिए ही हमने फिक्स किया हुआ है। तो ठीक है, इस तरह से हम लैंड यूज़ करते हैं।
यहाँ पर आपको देखिए एक चार्ट दिया हुआ है परसेंटेज डिस्ट्रीब्यूशन, किस तरह की कितनी लैंड है, फॉर एग्जांपल फॉरेस्ट है, barren and unculturable waste land है, और current fallow, net sown area, तो इसका पूरा चार्ट है, आप देख लेंगे। Total geographical area of India is 3.28 million square kilometre. तो जो ज्योग्राफिकल एरिया है भारत का वो 3.28 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर है। Land use data however is available only for 93% of the total geographical area because the land use reporting for most of the northeast state except Assam has not been done fully. तो पूरे भारत में सर्वे किया गया है और देखा गया है कि कहाँ पर लैंड का किस तरह से यूज़ किया जा रहा है, किस पर्पज़ के लिए यूज़ किया जा रहा है। तो जो सर्वे है अभी 93% एरिया पे ही हो पाया है, यानी 7% ऐसे एरिया है जहाँ हमारे पास कोई डाटा नहीं है कि वहाँ की ज़मीन किस तरह से यूज़ हो रही है। उसमें से जो 7% एरिया है उसमें से जो एरिया आते हैं वो नॉर्थ ईस्ट के स्टेट आते हैं। असम को अगर आप छोड़ दें तो बाकी जो मिजोरम है, मेघालय है, इन सब एरिया के अंदर अभी सर्वे नहीं हो पाया है और हमको पता नहीं चल पाया है कि वहाँ पर कितनी ज़मीन किस पर्पज़ के लिए यूज़ हो रही है। Moreover, some areas of Jammu and Kashmir occupied by Pakistan and China has also not been surveyed. तो जम्मू एंड कश्मीर का वो एरिया जो पाकिस्तान के कब्जे में है वहाँ भी हमको नहीं पता है, हमने सर्वे नहीं किया है कि वहाँ पर लैंड किस तरह से यूज़ हो रही है। और जो चाइना के कब्जे में, अक्साई चीन जो हिस्सा है चाइना के पास, उसका भी हमने सर्वे नहीं किया है, तो वो भी हमको नहीं पता है कि वहाँ पर लैंड किस तरह से यूज़ हो रही है। The land under permanent pasture has also decreased. तो आप यहाँ पर देख सकते हैं ये जो four, four point seven one percent है ना यहाँ पर, ये 1960 और 61 में था। क्या ये देख सकते हैं यहाँ पर दिया हुआ है permanent pasture and grazing land, तो ये भी कम हुआ है। यहाँ पर देखिए 3.3% बचा है, पहले 4.71 था। तो आपका जो परमानेंट पास्चर वाली लैंड थी वो भी कम हुई है। How are we able to feed our huge cattle population on this pasture land and what are the consequences of it? तो भैया हमारे पास लैंड कम हो गई है और कैटल की पॉपुलेशन, पशुओं की जो पॉपुलेशन है वो भी बढ़ गई है, तो हम कैसे इतनी बड़ी जो पॉपुलेशन है कैटल्स की, उसकी फीडिंग हम कैसे कर सकते हैं, उसको खाना कैसे खिला सकते हैं? हमारे पास लैंड ही चरने के लिए जो लैंड है वो बहुत कम है। तो इसके परिणाम क्या हो सकते हैं कि ज़मीन हमारे पास कम है और जानवर हमारे पास ज़्यादा है। Most of the other than the current fallow lands are either of poor quality और cost of cultivation of such land is very high. तो करंट फैलो के अलावा, यानी अदर देन करंट फैलो जो हमने पढ़ा था पिछले लेक्चर में, जिसे 1 या 5 साल तक बिना खेती किए छोड़ दिया जाता है, तो वहाँ खेती क्यों नहीं होती? क्योंकि या तो वहाँ की ज़मीन बहुत अच्छी क्वालिटी की नहीं है, उसको फर्टिलिटी वापस लाने में काफ़ी टाइम लग जाता है, इसलिए हम 1 साल, 2 साल, 3 साल के लिए छोड़ देते हैं ताकि अच्छे से उसकी फर्टिलिटी वापस आ जाए। या तो वहाँ पर खेती करना बहुत ज़्यादा महँगा है, इसलिए हम वहाँ हर साल खेती नहीं करते।
Hence these lands are cultivated once or twice in about two to three years. तो ऐसी ज़मीन जो अदर देन करंट फैलो है वो एक या दो बार दो से तीन साल में खेती की जाती है, यानी एक साल से ज़्यादा का टाइम बीत जाता है और वहां पर कुछ भी खेती नहीं होती। And if these are included in the net sown area then the percentage of NSA यानी net sown area in the India come up to about 54% of the total reporting area. तो अगर इस अदर देन करंट फैलो को हम नेट सोन एरिया के साथ मिला लें तो टोटल आपका 54% बनेगा। यानी अगर रिपोर्टिंग एरिया को हम 100% मान के चले तो 54% इन दोनों का सम होगा। The pattern of net sown area varies greatly from one state to another. तो अब नेट सोन एरिया कहां पर कितना है ये अलग-अलग स्टेट के लिए अलग-अलग होता है। It is over 80% of the total area in Punjab and Haryana and less than 10% in Arunachal Pradesh, Mizoram, Manipur, Andaman, Nicobar Island. तो अगर पंजाब हरियाणा की बात करें तो नेट सोन एरिया आपका 80% तक है, और वहीं अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, मणिपुर, अंडमान और निकोबार की बात करें तो वहां 10% ही या उससे भी कम है नेट सोन एरिया। यानी आप सोच सकते हैं वहां पर किस, कितना कम एग्रीकल्चर वाला पर्पस के लिए यूज हो रही है land. Forest area in the country is far lower than the desired 33% of the geographical area, as it was outlined in the National Forest Policy 1952. तो 33% हमको चाहिए कि 33% एरिया हमारे देश का वो फॉरेस्ट में होना चाहिए। ऐसा नेशनल फॉरेस्ट पॉलिसी जो बनी थी 1952 के अंदर, उसमें ये कहा गया था भाई 33% फॉरेस्ट होना चाहिए, तो उससे बहुत कम है हमारा फॉरेस्ट एरिया। तो आप यहाँ देख सकते हैं पहला वाला जो ब्लू है वो फॉरेस्ट का दिखा रहा है, यानी यहाँ पर अगर देखें 2014-15 का रिपोर्ट है ये, तो 23.3% सिर्फ फॉरेस्ट है और कितना चाहिए 33%, तो बहुत कम है अभी। It was considered essential for maintenance of ecological balance. तो इकोलॉजिकल बैलेंस के लिए यानी हमारा इन्वायरमेंट के साथ एक बैलेंस बना रहे, क्योंकि फॉरेस्ट से हम बहुत सारे चीज़ों को यूज़ करते हैं, वहाँ से लकड़ी लेते हैं और बहुत सारे प्लांट लेते हैं। अगर हमारे पर फॉरेस्ट एरिया कम होगा तो जो हमारी इकोलॉजिकल बैलेंस है वो बिगड़ जाएगा, यानी हम इन्वायरमेंट से ले तो ज़्यादा रहे हैं लेकिन उसको दे कम रहे हैं। The livelihood of millions of people who live on the fringes of these forest depend on it. तो मिलियंस ऑफ लोग जो कि इन जंगलों के किनारे रहते हैं, उनकी ज़िंदगी इससे जंगल से जुड़ी हुई है। वो अपनी ज़रूरत का सामान, लकड़ी हो गया और भी तरीके के खाने पीने की चीज़ें हैं, वो इसी जंगल से लेते हैं, तो उनकी ज़िंदगी इस पर डिपेंड है।
A part of the land is termed as waste land and land put to other non agricultural uses. तो और तरीके की लैंड जो कि हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था वो क्या था, वेस्ट लैंड था और नॉन एग्रीकल्चरल यूजेस के लिए। अब ये वेस्ट लैंड और नॉन एग्रीकल्चरल यूजेस के लिए जो लैंड है वो उसमें क्या क्या आता है इसको देखते हैं। वेस्ट लैंड के अंदर क्या है, include rocky arid and desert area. तो वेस्ट लैंड वो होती है जो या तो पथरीली ज़मीन होती है या तो सूखी होती है, एरिड होती है या डेजर्ट वाला एरिया होता है। And land put to other non agricultural uses. तो अदर नॉन एग्रीकल्चरल यूजेस में क्या आता है, इंक्लूड सेटलमेंट्स यानी आबादी, बस्तियां जहां लोग रहते हैं, रोड्स, रेलवे, इंडस्ट्री, ये सब आता है। Continuous use of land over a long period of time without taking appropriate measure to conserve and manage it has resulted in land degradation. तो लगातार जो हम लैंड को यूज कर रहे हैं लंबे समय से और बिना किसी प्लानिंग के, बिना किसी सावधानी के कि इसको किस तरह से बचाना है, इसका मैनेजमेंट किस तरह से करना है, इसकी वजह से क्या हुआ है, लैंड डिग्रेडेशन होना हुआ है, यानी लैंड की क्वालिटी कम हुई है। This in turn has serious repercussions on society and environment. तो इसकी वजह से बहुत ही गंभीर परिणाम भुगतने पड़े हैं समाज को भी और इन्वायरमेंट को भी, यानी बड़ा नुकसान पहुंचा है इन्वायरमेंट को भी और सोसाइटी को भी। तो इस वीडियो में इतना ही। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करिए और चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में जो बेल आइकन है उसको दबा दीजिए ताकि जैसे ही नई वीडियो आएगी वो आपको पता चल जाएगा, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगा कि नई वीडियो आ गई है। ओके, तो अपने दोस्तों में शेयर करिए। Thank you.